Hey there, welcome back to our channel N A classroom. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है please write in block letters. Please write in block letters. इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि please write in block letters इसका मतलब हिंदी में क्या होता है। सो, ये जो वर्ड है please write in block letters, इसे हम हिंदी में कहते हैं कृपया बड़े अक्षरों में लिखें। कृपया बड़े अक्षरों में लिखें। इसे आ, ये जो वर्ड है ब्लॉक मतलब कि upper case capital capital letter. यहाँ पे कहा जा रहा है कि कृपया बड़े अक्षरों में लिखें। बड़े अक्षरों में हम जब सपोज़ होता है कि कोई जो इंसान होते हैं उनको स्मॉल लेटर्स की लिखने की आदत होती है या फिर किसी को सिर्फ कैपिटल लेटर्स लिखने की आदत होती है। तो ये जो ज़्यादातर वर्ड सेंटेंस हैं ये हमको फॉर्म्स में ज़्यादातर आते हैं। अगर हम कोई फॉर्म भरते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन, उनमें लिखा होता है please write in block letters, मतलब कि कृपया बड़े अक्षरों में कैपिटल लेटर्स में लिखें। कैपिटल लेटर्स में लिखने का फ़ायदा ये होता है फॉर्म्स में कि अगर हमने स्मॉल लेटर में कुछ आ, ऐसी सेंटेंस लिख दिए जो हमको समझ में नहीं आ रहा, लेकिन कैपिटल लेटर्स में हमें पूरे अच्छी तरीके से समझ में आता है। सारे सेंटेंस, सारे वर्ड, सारे जो कैरेक्टर्स हैं सब कुछ क्लियरली हमको समझ में और पढ़ने में आता है। इसलिए हम फॉर्म्स में लिखा होता है please write in block letters, मतलब कि कृपया बड़े अक्षरों में लिखें। कृपया अपर केस मतलब कि कैपिटल लेटर में लिखें। कैपिटल लेटर में लिखना उसे हम कहेंगे please write in block letters. So ये जो ऐसे जो सेंटेंस है ये कई बार हमें फॉर्म्स में आते हैं या फिर हमको कोई uh, जो है uh, किसी वेबसाइट में हमें कुछ एंटर करना होता है, जीमेल या फिर नेम या फिर कोई पता, तो उनमें भी हमें लिखना होता है please write in block letters, मतलब कि बड़े बड़े अक्षरों में कैपिटल लेटर्स में लिखें। एग्ज़ाम में भी कई बार कोई जो सेंटेंस है वो हमको Block letters में लिखने के लिए कहा जाता है, please write in block letters, या फिर अपना एड्रेस, नाम, पता, अपना जो सीट नंबर, ये सारी चीज़ें हमें Block letters में भी लिखने के लिए कहा जाता है। हमने समझा कि Block letters मतलब कि Block letters का मतलब होता है कैपिटल लेटर। प्लीज़ राइट, कृपया लिखें, ब्लॉक लेटर मतलब कैपिटल लेटर में लिखें।
सो गाइस I hope आपको ये वीडियो का टॉपिक समझ में आ गया होगा और ऐसे वीडियोस, ऐसे ही टॉपिक्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.